तो दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं आप सबके लिए गेहूं के आटे से बनने वाला बहुत ही झटपट और बहुत ही स्वादिष्ट नाश्ते की रेसिपी, जो कि आप बहुत ही कम समय में बनाकर तैयार कर सकते हैं। कुछ ही चीज़ों से ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है दोस्तों और खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है। तो चलिए दोस्तों, इस नाश्ते को बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हम एक बाउल में चार चम्मच गेहूँ का आटा डालें, आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे और एक चम्मच डालेंगे सफ़ेद तिल और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, चुटकी भर नमक डालेंगे। इसे हम मिक्स कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे कटी हुई धनिया की पत्ती और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका एक हम घोल तैयार करेंगे। तो ज़्यादा हमें पतला भी नहीं करना है और ज़्यादा इसे गाढ़ा भी नहीं रखना है। तो दोस्तों, इसकी कंसिस्टेंसी हम आपको दिखा देंगे कि किस कंसिस्टेंसी में इसे रखना है। तो चलिए थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका घोल बनाएंगे, नहीं तो एक साथ बहुत ज़्यादा पानी डालने से क्या हुआ कि इसमें गुठलियाँ पड़ जाएगी, तो हमें इसमें गुठलियाँ नहीं करनी है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के उसके बाद इसे हम अच्छे से मिक्स करते जाएंगे और इसका एक अच्छा सा घोल बना लेंगे। देख लीजिए इसकी कंसिस्टेंसी दोस्तों इस तरीके से। दो आलू उबाल कर मैश कर लिया हुआ है, तो बड़े साइज के दो आलू थे दोस्तों। और एक छोटी सी प्याज को बारीक कट करके डालेंगे, चार से पाँच हरी मिर्च डालेंगे। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं जितना आप तीखा खाते हो। आधा चम्मच डालेंगे अजवाइन, एक चौथाई चम्मच डालेंगे चाट मसाला और कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे आधा चम्मच और भुना हुआ जीरा पाउडर आधा चम्मच डालेंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे नमक स्वाद अनुसार डालकर दोस्तों। तो चलिए ये तैयार है। गुथे हुए आटे से अब हम ये नाश्ता बनाएंगे दोस्तों। तो ये हमने गुथा हुआ आटा रखा था, सुबह का आटा था दोस्तों। तो चलिए इसकी हम दो बड़ी-बड़ी लोई बना लेते हैं। आप चाहें तो तुरंत आटा गूँथ कर भी बना सकते हैं। नॉर्मल रोटी का आटा जो होता है उसी से बनता है। तो अक्सर हम सभी के घर में रोटियां बनाते हैं तो आटा तो बच ही जाता है दोस्तों। तो ये नाश्ता ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगता है दोस्तों। आप जानबूझकर रोज़ आटा बचाना चाहेंगे, एक बार बना लेंगे। तो रोटी की तरह इसे हम पतला बेलेंगे और बड़ी सी रोटी बेलेंगे इसकी। तो एक गिलास या कटोरी की मदद से इसे हम कट कर लेंगे दोस्तों कुछ इस तरीके से, ताकि हमारा नाश्ता का जो शेप बने एक बराबर बने और देखने में काफ़ी खूबसूरत लगे। तो चलिए एक्स्ट्रा जो आटा है इसे हटा लेते हैं, इसे हम फिर दोबारा से यूज करेंगे। देख सकते हैं दोस्तों, तो एक साइज की पूड़ियाँ बनके तैयार हो गई है। अब हम इसे बनाएंगे नाश्ते को। इसके लिए हम जो आलू को स्टफिंग तैयार किया था उसको हम इसमें डालेंगे। देख सकते हैं इस तरीके से अच्छे से इसे सेट कर लेंगे दोस्तों।
अच्छे से सेट करने के बाद इसे कुछ इस तरीके से हम करेंगे। पूरे इसको हमें नहीं बंद करना है, बस इस तरीके से बनाना है। ये नाश्ता देख सकते हैं कितना यूनिक लग रहा है ना दोस्तों। तो चलिए इस तरीके से हम सारे नाश्ते को बनाकर तैयार कर लिए हुए हैं। अब इसे हम फ्राई करेंगे। देख सकते हैं ना, बहुत यूनिक है। घोल को थोड़ा सा मिला, क्योंकि घोल को हमने पहले बनाया था तो नीचे बैठ गया होगा, तो मिला लेने से अच्छे से मिक्स हो जाएगा। कुछ इस तरीके से करके हम इसे फ्राई कर लेंगे। मीडियम फ्लेम पे इसे हम फ्राई करेंगे दोस्तों, ताकि ये बहुत अच्छे से क्रिस्प हो पाए। तो चलिए एक एक करके हम इसमें डालते जाएंगे कढ़ाई में। एक साथ जितना आए कढ़ाई में उतना हम डाल देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है इसमें। उलट पुलट कर इसे क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे ताकि इसका आ, कलर अच्छे से आ सके, गोल्डन कलर, उतना हम इसे फ्राई करेंगे। ये देखिए इसका कलर कितना बढ़िया आया है दोस्तों। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं और आपको दिखाएंगे कि ये नाश्ता बना कैसे है दोस्तों। तो दोस्तों अगर हमारी वीडियो आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो प्लीज़ दोस्तों लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा और प्यारा सा कमेंट ज़रूर करिएगा दोस्तों। तो चलिए ये देखिए नाश्ता हमारा बनकर तैयार हो गया है। देखने में काफ़ी बढ़िया लग रहा है दोस्तों। इसे चाय के साथ खाएंगे या चटनी के साथ खाएंगे, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगेगा। बच्चों से लेकर बड़ों तक को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा दोस्तों। एंजॉय करिए।